नवरात्री के अफसर पर देश भर में गर्भा महुत्साव की धूम नजर आ रही है अलग-अलग शेत्रों में माता की पूजा और चना के बाद डांडिया खेलने सभी युवा और परिवार के लोग दिखाई दे रहे हैं इसी बीच अजमेर में दिव्यांग बच्चों के ल जन और अलग-अलग लोग भी इसमें शामिल हुए जिन्होंने दिव्यांग बच्चों का काफी उत्साहा वर्दन भी किया इस दौरान डांडिया कारेक्रम में अपने आपको देखकर दिव्यांग बच्चे काफी प्रसंद मुद्रा में दिखाई दिये आज अद्वेट सेंटर जो दिव्यांग बच्चों के लिए काम करता है विशेश रुपते जो छोटे दिव्यांग बच्चे उनके लिए काम करता है यहां हमने डांडिया महासव का कारीक्रम रखा इसको हम लोग गुंग्ज प्रोग्राम का नाम दिया है यह प्रोग्राम इसके अंदर जो दिव्यांग है करीब सो से ज़्यादा दिव्यांग और उनके अभिवाओं को ने इस कारीक्रम में भाग लिया है बहुत अच्छा ये कारीक्रम हो और मेरे को लगता है ये पहला कारीक्रम ऐसा अजमेर मायुजित हो आ है जिसमें इतनी बड़ी संख्या में दिव्यांग बच्चों ने भाग लिया है बच्चों ने बहुत इंजोई किया है और खास तोड़ से क्योंकि जो माताराणी का उस्षव है ये हमको मिलकर साथ मनाने का एक संदेश देता है हमको ये देता है कि हर व्यक्ति में एक उस्सा उमंग होनी चाहिए जीवन में प्लंबीका हेडाजी के नेत्वत में आयुजित किया गया यह अद्वेश सेंटर है यह पंशील में इस्तित है और यह राजस्तान का पहला सेंटर है जो जीरो टू एट इयर्स के छोटे दिव्यांग बच्चों को अलग अलग तरेकी की थेरेपी और इस्पेशल एजुकेशन प्रोवाइड करता है मेरा नाम राकिश कुमार कौशिक है और मैं डायरेक्टर हूँ राजस्तान महिला कल्यान मंदल में